हेलो फ्रेंड्स क्या निफ्टी 17 दोसों को पार कर पाईगी यह हम एनलीसिस करेंगे आज की वीडियो में साथ में हम आपके लिए दो इंट्राडे स्टोक्स कल के लिए दो स्विंग ट्रेडिंश टोक्स कल के लिए और साथ में देखेंगे डाउ चोंस और गोल्ड का जैसे कल की लाइव टीव में मैंने आपको बोला था कि अभी बाए नहीं करना है जैसे आप देखोगे कि अभी सोशलमीडिया पर टीवी पर सारी जगा है आपको यही सुणने में मिलेगा कि level क्रोस हो गया साड़ यार का level क्रोस हो गया यह हो गया ऊपने वह emotional में नहीं आन था कि यहाँ पर 16-1700 के लेवल पर तो वहाँ पर एक बाइंग का अच्छा चांस था तो अगर आप डेली का चार्ट भी देखते हो तो यहाँ पर यह देखिए यह 1860 के पास इसमें से नीचे से रिवर्सल आया था नीचे से रिवर्सल ब्रेक आउट था तो ऐसे जो आगर आ एक डिमार्ड लेवल पर बाय करो तो यहाँ पर देखोगी गोल्ड के चार्ट ने यहाँ पर डेली के चार्ट पर भी यहाँ पर 200 EMA का सपोर्ट लिया था और यहाँ से फिर ब्रेक आउट आया था तो यहाँ एक अच्छा लेवल था तो आई होप आप समझ चुके होगे आप बात करते हैं, देखें, डाओ जोंस का चार्ट देखिए, डाओ जोंस वैसे मैं आपके साथ डिसकस नहीं करता है, ये इस ट्राइब कुछ होगे और आपको दो बजे कुछ होगे है यहाँ जैसे बट्तिस इन सरुयाँ इसलिए यह कर रहा हूँ कि आपको इससे फिर तो आज देखना पड़ेगा कि क्या इसके उपर close मिल पाता है या नहीं अब बात करते हैं हम Nifty के चार्ट की तो Nifty के चार्ट की आप बात करेंगे कि Nifty में देखिए continue selling pressure क्यों देखने को मिल रहा है number one अगर आप आज का भी FIs का data देखेंगे तो यहाँ पर minus 25 क्रोड तो overall FIs यहाँ पर selling कर रहे हैं continue उसके guest में battery है कि उसके guest में DIs same quantity उनकी वहाँ पर buying में आ रही है तो जितना almost FIs sell कर रहे हैं उतना almost net में DIs buying कर रहे हैं और एक आपके लिए learning चोटी सी आप देखोगे यह जैसे 10 mint की candle आप देखोगे कि यहाँ पर यह अभी काफी days से nifty जब भी open हो रहा है जो 10 mint का high बन रहा है वो हाँ उस high को close नहीं कर रहा उसके उपर close नहीं दे रहा तो जब cross ही नहीं कर रहा तो उसके उपर close कैसे देगा नीचे से reversal जुलूर रहा है बट यह high जो starting में high price बन रहा है उस high को cross नहीं कर पर आप देखोगे यहाँ पर यह जैसे आज की बाद करें यह उससे पिछला ट्रेडिंग सेशन यह 15 मार्च का ट्रेडिंग सेशन और उससे पिछे आप भी यहाँ पे देखोगे 13 मार्च का और फिर 9 मार्च का तो यह अभी काफी दिनों से selling pressure देखने को मिल रहा है बट नीचे से reversal क्यों हो आ रहा है विकोज एक तो वैसे ओवराल अभी जो trend है वो down trend ही है बट नीचे से reversal ही से लिए आ जाता है क्योंकि इंट्र डे में वहाँ पर oversold position हो जाती है जैसे हम बात करें PCR की तो PCR का फिर इंडिगेट करता है कि market पर अभी oversold position है या फिर ओर गाउट है तो जैसे आज इंट्र डे में यह 0.50 के आसपास touch कर गया था इसलिए हम देखते हैं यहाँ पर चार्ट पर हमें यहाँ पर reversal भी मि बिला आज इसने बिल्कुल breakdown पर sell किया होगा means इसने 16-850 का level यहाँ पर break किया उसके नीचे candle भी दी तो यहाँ पर जो breakdown चार्ट देखते हैं तो उनने यहाँ पर sell किया होगा तो यहाँ पर आज बीरिश ट्रेडर यहाँ पर जुरू ट्रैप होए होगे उनका ऐसल हीट हुआ है बट आप गर आप reversal कैचिंग करते हो तो reversal कैचिंग काफी बैटर रहती है और उसमें risk award भी बैटर रहता है और profit जाधा रहता है तो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर यह बार बार नीचे गया उसके बाद यह इसने यहाँ पर 1600 के पास reversal लिया रहा था पहले से यहाँ resistance बनाया यहाँ पर हमने भी try किया था तरह लेने का बट जैसे यहाँ पर create candle बनेगी immediately exit कर दिया उसके बाद आप दीखिए यहाँ पर इसके ओपर टिग गया यह क्योंकि यहाँ पर price action बन रहा था यहाँ पर resistance face हो रहा इसके ओपर candle बनी और यह continue चल पहले हम यह समझ रहे हैं कि आज के दिन में चार्ट में क्या हुआ so that कभी आपको ऐसी situation द्वारा मिले तो आपको क्या करना चाहिए तो bank nifty में देखिए gap down हुआ प्राई नीचे गया और यहाँ ने डिसकस किया होगा था कि उन्ताली जार के पास अगर bank nifty आता है तो वहाँ पर आपको कोई sell side setup बने तो वहीं पर आपको देखना तो आज यहाँ पर एक बार यहाँ पर move बना यह उपर गया उसके बाद दिर दिरे नीचे आया द्वारा फिर 49,000 के पास इसने setup मनाया है यहाँ पर यह देखिए ट्रेलेंड का breakout और यह प्राई यहाँ पर भी यह बार बर इसने रिश्टन स्पेस कर रहा था 49,170 के पास और यह हमने आपको आज अपने टेलिग्राम चैनल पर भी डाल दिया था यह हम 10 मिंटे इसको पटिक जाता है तब आपको एक sharp move upside देखने को मिल सकता है so enter after breakout यहाँ पे आपको clearly mention कर दिया था कि इसमें आप इंटर कर सकते हो आप यहाँ पे इसको मैं 5 मिंट के केंडल में भी आपको शो करता हूँ तो 5 मिंट की केंडल में भी देखी यहाँ पर क्या हुआ कि यह level break हुआ और उसके बाद यहाँ पर यह फिर से retest हुआ और यहाँ पर hammer candle भी बन गी तो यहाँ पर आप नहीं कर पाए तो यहाँ पर फिर से chance दिया यहाँ पर hammer candle बना और यहाँ से sharp यह one side move आ गया तो जब आप करते हैं कि अब कल की date में क्या है पहले हमbor t कि की करना है आपको कैसा आपका plan होना चाहिए तो जैसे हम देख रहे हैं की हमें डेली जो हाइब रहा है उसका close दि अधर कर रहा है अगर कल को जैसे हम देख रहे हैं कि डाव फ्यूचर्स अभी अभी करेंटली 300 पाइंट उपर है 1% अगर ये ब्रेकाउट दे देता है इसके उपर 32-400 के उपर टिक जाता है क्लोजिंग इसके उपर मिलती है तो वैलन गूट इन केस अगर कल यहाँ पे बड़ा गैप उपर होता है और अगर गैप उपर होता है 17-140-50 के पास तो आपको इमिरेटली वहाँ पे बाइंग नहीं करनी है आपको सैलन राइज करके जलना या फिर अगर ये लेवल एक दम उपर पहुंच जाता है 17-200-225 तक तो आपका में जो अभी हड़ल है वो 17-225 है इसके उपर टिकेगा मार्किट तो फ्रेश लोंग बनेंगे उपर साइड में मार्किट वीरिस से वहाँ पे न्यूटर या फिर पूलिस मोड में आ जाएगी या दूसरा आपको देखना है कि 10 मिंड का अगर है लेकि इसके निचे अगर साइंड में आजाब अगर माल लिजिये क्योंकि आभी आप देख Process later ये फिर फिर तो बढ़ी है फिर आपको थोड़ा सा वहाँ पे 10-15 मिट वेट करके जो भी breakout या breakdown देता है उसमें आप trade ले सकते हो और in case अगर gap down हो जाता है 16900 के पास आते हैं आपको 16900 के पास थोड़ा wait and watch करके या 6800 के पास या 6800 के पास यहाँ पे wait and watch करना है कि अगर आपको reversal मिलता है आप reversal के लिए train लीजिए बड़ा gap open हो जाता है 17200 के पास तब आपको इमिडेटली buy नहीं कर रहे हैं जब तक कि यह 1725 करना जाए ओपर के लेवल से आप sellerize कीजिए नीचे reversal दिखाई दे प्राइक्शन पे आपको वहां से आप reversal पे buy side में कीजिए अब बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की तो बैंक निफ्टी में भी अगर इश्टनस मत करें अगर आपको open मिलता है यहाँ पे 49644 के पास तो यह लेवल आपका sell site के लिए है यहाँ पे आप sellerize करिए अगर continue यहाँ पर 10 मिंट का अगर low break करता है तो sellerize करके चलिए और फिर निफ्टी याने दीजिए द्वारा फिर आपको अगर यह market मिलता है 49-49 दोसों के पास तो वहाँ पे आप फिर से इसमें अगर कोई तो वहाँ पे आप buying setup देख सकते हो बाइंग के लिए initiate कर सकते हो और इसमें हम यह various mode से या फिर trend यह sideways से कब change होगा जब हम 40-49 के उपर टिक जाएंगे 40-100 के उपर जब तक हम टिक जाएंगे उसके उपर fresh फिर long बन सकते हैं और फिर एक बड़ा move तेजी की तरफ उपर सेड में आ सकता है फिर then target रहेंगे 40-400 के और 40-800 तक के target के तो यह तो था nifty bank nifty का analysis कल के लिए बात करते हैं आपको swing trading stocks कौन से देखने हैं तो पहले हम swing trading stocks discuss कर लेते हैं फिर intraday stocks discuss करेंगे तो first आप swing trading stocks देख सकते हो web of global तो यह web of global आप first swing trading stock देख सकते हो क्योंकि इसमें देखिए यह फिर से support level पर आ चुका है और इसमें यहाँ पर hammer candle भी बनी है तो इसमें stop loss है 285 का यह आपका SL हो गया यहाँ पर और target रहेगा आपका करीब पर 320-330 तक का तो आप यह इस week के लिए आप इसको hold करके stop loss के साथ चल सकते हो और दूसरा stock से में जो है आए दूसरा stock है guys Apollo tire Apollo tire में देखिए कि यह मैंने आपके पहले भी डिसकस किया था इसमें यह trail line बन रहे थी trail line के उपर यह breakout आ चुका है बट अगर आप इसमें देखिए intraday play भी का सकते हो intraday कैसे play करना है अगर यह 314 के उपर टिकता है इसके उपर cross करें तो दब आप इसको buy कीजिए और वहाँ पर आप stop loss रख सकते हो अगर यह 311.10 के निचे निकलता है 10 minute के close देता है तो आपको exit होना है intraday के लिए अगर swing trading के लिए यहाँ पर stop loss काफी deep है तो इसको आप थोड़ा सा यहाँ पर भी buy कर सकते हो या अगर आप नीचे मिले 3078 के असपास वहाँ पर भी इसमें add कर सकते हो लेकिन अगर यह पहले 314 क्रोस कर जाता है तब आप फिर यहाँ पर एक small सा stop loss लेकर इसको 320-30 तक के लि bank nifty में तो ICC bank में तेजी आ सकती है क्योंकि इसका चार्ट काफी अभी बिल्कुल clean चार्ट बना हुआ है इसमें आपको दो तरिक्के से आप इसमें intrigue कर सकते हो इसमें आप यह देखी यहाँ पर यह ट्रेल लाइन बना रहा है इस ट्रेल लाइन के पास प्राइज आए जैसे माली जी फॉर्जम्पल यह अगर आपको मिलता है यहाँ पर 300-800-2030 के पास यहाँ पर यह तो यहाँ बाई कीजिए 820-30 के पास लेकिन अगर यह कल को निकल जाता है 842 के उपर इस लेवल के उपर टिक जाता है 842 के उपर तब आप इसमें थोड़ा सा stop loss लेकर 835 का stop loss लेकर इसको प्लाइन कीजिए रिसको रोड बन इस टू और टार्गे आपके रह अगर यह 10 मिंट की क्लोजिंग 842 के उपर दे देता है और नेक्स्ट टोप जो रहेगा वो है SCL टेक यह आपके साथ मैं इसलिए डिसकस कर रहा हूँ यह आप देखिए कि इसमें अगर हम 75 मिंट का टाइम फ्रेंड देखिए पहले आप इसमें इसमें आपको देखिए buy sell दोनों side में आपको setup मिल सकता है क्योंको लास्ट के 75 मिंट में इसमें अच्छी buying आई है और यह जहां से इसको breakout दिया था यह gap up price फिर से यहां पे देखिए वहीं पे आ गया था आज के डेट में वहीं से आया फिर से और अगर इसको buy करना है तो 1096 के उपट निकलता है तो buy कीजिए अगर यह पहले 1086 के नीचे जाता है तो आप इसको sell कीजिए तो sell side में target रहेगा 1068 का यह 1070 का यह sell side में और up side में अगर यह निकलता है तो आपका first target रहेगा 1110 और इसके उपट टिक जाता है तो 1120-30 का target आप ले सकते हो बट यह है कि 1096 के उपट buy करना है और 1086 के नीचे sell करना है और थोड़ा सा आपको 10 min के चार्ट से भी आपको अच यह यहां पर resistance face कर रहा है अभी तो इस level के उपट टिकता है निकलता है तो आपको buy करना है इस level के नीचे आपको sell करना है तो guys I hope कि आपको chart reading से कुछ ने कुछ सिखने को मिल रहा होगा तो please वीडियो को जाया जाया आप like करना और अगर आप हमारे 26 master class का अगर आप session join करना जाते हो तो आप link आप description में आप join कर सकते हो यह 26 मार्स संडे को होगा 7 pm to 9 pm इसमें हम intraday swing trading आपको पूरा वहां पे price action trading चार टेडिंग आपको सिख रहेंगे तो इसका link आपको मिल जाएगा साथ में app भी download कर लिजिए बाकी आप मुझे बताइए कि आपको कौन से stock लग रहे हैं कल के लिए मैं आपको comment box में reply दूँगा कि आपको कौन से stock अच्छे लग रहे है swing trading के लिए intraday के लिए तो मैं आपको उस पे जुरूर आपको level comment box में share कर दूँगा जो भी आपका stock साथ पूछोगे वीडियो पुरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद